हेलो दोस्तों, और एक ट्रेंड चला हुआ है कि लोग इस्लाम छोड़ रहे हैं और इसकी वजह कुरान और हमारे मौलवी साहब हैं। एक एक साल कुछ साल पहले की घटना है। एक मौलवी ने अपने बच्चे को पढ़ाते हुए जो उनके शागिर्द थे कहा कि सूरज जो है वो पृथ्वी के चक्कर काटता है और पृथ्वी जो है वो रुकी हुई है <laughs> वो घूमती नहीं है और दिन रात अल्लाह करता है। अब पृथ्वी घूमती नहीं है तो दिन रात अल्लाह कैसे करता है वो वही जान सकते हैं। तो इन इस बातों से बहुत सारे जो साइंटिफिक टाइप के मुसलमान थे उनके हृदय को चोट पहुंची बहुत ज़ोरदार <laughs> और बहुत लोगों ने इस चीज़ के मतलब इस चीज़ के जान करके इस्लाम को फिर छोड़ दिया था। बहुत सारे ने छोड़ा था उस वक्त। और वही सिलसिला आगे बढ़ता रहा और कुरान के जो ऐसी बातें हैं जिसके सिर पैर नहीं है वो सारे लोगों के सामने आती गई और लोग जो है इस्लाम को छोड़ दे गए। और उसी सिलसिले में मैं आपको एक जो सूरा है सूरह तकवीर, जो क़यामत की जो बहुत सारी निशानियाँ हैं उसको बताता है, उसकी आयतें दिखाऊंगी, उसमें आपको पता चलेगा पूरी नॉनसेंस बातें, ना सर है ना पैर है, कुछ भी नहीं है। हम लोग देखोगे तो हंस हंस के पागल हो जाओगे। तो शुरू करते हैं सूरह तकवीर की जो आयतें हैं उनको पढ़ना। ये है सूरह तकवीर की आयत नंबर वन। जिस वक्त आफताब को चादर जिस वक्त आफताब की चादर को लपेट लिया जाएगा। अब यहाँ पर आप लोग को दो चीज़ें जानने को मिलेंगी। पहली बात कि अल्लाह को ही नहीं पता कि तारों का अंत कैसे होता है। दूसरी बात ये कि अल्लाह को यही नहीं पता कि सूरज एक तारा है। <laughs> देखो नेक्स्ट देखो सूरा सॉरी आयत नंबर दो, और जिस वक्त तारे गिर पड़ेंगे। अब बताओ मुझे आप लोग, तारे जो है वो गिर पड़ेंगे तो और कौन सी चीज़ें नीचे गिरती है? पृथ्वी में जो चीज़ें हैं वो ऊपर फेंकने पे नीचे गिरती हैं। क्यों गिरती हैं? क्योंकि नीचे गुरुत्वाकर्षण बल है पृथ्वी का जो उन्हें खींचता है। अब तारे जो होते हैं वो अंतरिक्ष में अपने गैलेक्सी के चारों ओर जो है वो चक्कर काटते हैं अपने गैलेक्सी के मूल को, है ना, जो केंद्र होता है उसको। तो यहाँ पर वो कैसे जो है वो नीचे गिर सकते हैं, वो नीचे नहीं गिर सकते। तो और जिस वक्त ये तारे गिर पड़ेंगे उस वक्त क़यामत आएगी ऐसा बोल रहे हैं, तो फिर ऐसे में इनका क़यामत कभी नहीं आने वाला <laughs> क्योंकि कोई भी तारा नहीं गिर सकता। और हो सकता है ये बताएं कि ये qymat ki nisani ये इसलिए है क्योंकि जब सा, सारे तारे जो हैं वो ख़त्म हो जाएंगे तब जो है वो क़यामत आएगी। तो इस पर भी मैं बताऊँ आप लोग को कि कोई भी तारा गिर के ख़त्म नहीं होने वाला। तीन तरह की जो है उनकी मौतें होंगी। एक उसमें जोड़ सकते हैं हम लोग, रेड ड्वार्फ जो स्टार बनेंगे, जिससे हमारे सूर्य है उसके साइज के जो तारे होंगे वो मरेंगे रेड ड्वार्फ बन के, यानी कि उनका अंत होगा रेड ड्वार्फ बन के। वो ऐसा होगा उनके अंदर जो हाइड्रोजन और हीलियम का जो पदार्थ है, गैसें हैं, वो ख़त्म हो जाएंगी, तो उसका जो केंद्र है वो सूजने लगेगा तो वो विस्फोट हो जाएगा। उसके बाद वो जो है वो शांत हो जाएगा और लाल शीतल तारा बन जाएगा, जिसको रेड ड्वार्फ स्टार कहते हैं। और जो सूरज से छोटा तारा होगा वो वाइट ड्वार्फ बनेगा, यानी कि सफ़ेद दानव तारा। आप लोग गूगल करोगे तो पता चल जाए आपको उनके अंतिम में कैसे होगा। और जो सूरज से थोड़ा सा बड़ा होगा, मास में मध्यम आकार का, मास मतलब कि द्रव्यमान, जो सूरज से बड़ा द्रव्यमान वाला होगा वो बनेगा न्यूट्रॉन स्टार। लेकिन वो नीचे गिर के नहीं मरेगा, न्यूट्रॉन स्टार बनेगा वो, अंतिम में उसकी ऊर्जा ख़त्म हो जाएगी और वो न्यूट्रॉन स्टार बन जाएगा। और आखिर में वो न्यूट्रॉन स्टार का जो ऊर्जा है वो भी ख़त्म हो जाएगी और वो एक सिर्फ स्टार का जो द्रव्यमान खाली खाली जो उसका वो है मास है वो बच जाएगा। फिर जो सूर्य से बहुत अधिक बीस तीस गुना बड़ा तारा है वो अंत में कैसा होगा, वो अपने नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया जब पूरी कर लेगा तो वो जो है वो अपने ही द्रव्यमान के कारण संकुचित होने लगेगा, उसका केंद्र जो है। और संकुचित संकुचित जितना होगा तो उसकी जो बाहरी बल, जो बाहरी जो उसका वो है सतह है उसमें खिंचा होगा, इसलिए बहुत बड़ा सुपरनोवा की तरफ विस्फोट होगा, जिसको सुपरनोवा कहते हैं। तो जब विस्फोट होगा, सुपरनोवा बन जाएगा वो, तो जो बचा हुआ चीज़ है वो कोलैप्स हो जाएगा, जो द्रव्यमान है वो कोलैप्स होकर एक बिंदु में आ जाएगा, बहुत गहन और गाढ़ा हो जाएगा। वो इतना गुरुत्वीय बल वाला होगा कि वो फिर ब्लैक होल बन जाएगा। और उसमें इतना बल होगा, वो इतना डेंसिटी वाला होगा कि वो सूर्य के प्रकाश को, यानी कि जो रोशनी है उसको भी मोड़ देगा और जो अंतरिक्ष का स्पेस की जो फैब्रिक है उसको भी मोड़ देगा। तो इस तरह से जो तारे हैं उनका अंत होने वाला है, तो कोई भी तारा नीचे गिर के नहीं मरेगा। तो कुरान की ये जो बातें हैं <laughs> कि सूरज को लपेटा जाएगा और जिस वक्त तारे गिर पड़ेंगे, तो इस स्थिति में तो कभी क़यामत अल्लाह वाली आने वाली नहीं है। <laughs> मुझे समझ ही नहीं आता ये लोग क्या सोच के लिखे हैं इन सब चीज़ों को। और ये है, और जब पहाड़, तीसरा आयत है, और जब पहाड़ चलाए जाएंगे तो पहाड़ है कि घोड़ा है <laughs> समझ ही नहीं आ रहा, पहाड़ है कि घोड़ा है कि अल्लाह जो बोलेंगे चल मेरे घोड़े टिक टिक टिक। <laughs> तो इनके दोस्तों में तो कुरान की जो आयतें पढ़ती हूँ ना, मुझे हंस हंस के पागल हो जाती हूँ। पहाड़ कैसे चलेंगे बताओ। पहाड़ का निर्माण जो होता है वो टेक्टोनिक प्लेट्स के टकराने से उभार में पैदा होते हैं। बहुत सारे पहाड़ होते हैं, वलित पर्वत होते हैं, अवशिष्ट पर्वत होते हैं, ज्वालामुखी पर्वत होते हैं। ज्वालामुखी पर्वत जो होते हैं ज्वालामुखियों के जो विस्फोट से इकट्ठा मलबा से बनते अवशिष्ट पदार्थ से बनते बने जो पर्वत हैं अवशिष्ट बोलते हैं। और इस तरह से बहुत सारे प्रकार के जो पर्वत होते हैं और वो सब जो ज़मीन से निकलते हैं। अब अल्लाह बोल रहे हैं इनको चलाए जाएंगे तो मेरे ख्याल से नीचे चक्का लगा देंगे, इसलिए वो चलेंगे। <laughs> तो ये तो एक नॉनसेंस बात हो गई। सेकंड देखते हैं, चौथा, और जब अनकरीब जनने वाली ऊँटनियाँ बे, बेकार कर दी जाएंगी कि वो ऊँटनियाँ जो जन्म लेती हैं, मतलब जन्म देती हैं, बच्चे पैदा करती हैं, वो बेकार कर दी जाएंगी। कैसे? खैर ये हमारे जो है वो उसका हिस्सा नहीं है। अब पढ़ेंगे छठवां, और जिस वक्त दरिया आग हो जाएगी। अच्छा, दरिया आग हो जाएगी। अब इस पे जो है वो जिसके सिर के ऊपर जो है वो दिमाग हटा कर के गोबर, ऊँट का गोबर और ऊँट का मूत्र डाल दिया जाता है, ऐसे लोग बोलते हैं कि हाँ दरिया में किसी दिन आग लगेगी, <laughs> अंतिम समय में आग लगेगी। तो ये क्या सही है, सार्थक बातें हो सकती हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं। कभी भी दरिया में आग नहीं लग सकती है अगर सूर्य का, क्योंकि सिंपल सी बात है, अगर आग लगाने के लिए आप पानी को ज़्यादा जो है वो उष्मा दोगे, है ना, ज़्यादा उष्मा दोगे तो सौ डिग्री सेल्सियस के बाद वो भाप बन के उड़ जाएगा। <laughs> तो फिर कैसे उसमें आग लगेगी? और ज़ीरो डिग्री सेल्सियस में तो वो बर्फ़ बन जाता है। और कई लोग बोलेंगे जो लावा होता है वो क्या है? तो दोस्तों लावा जो होता है वो कभी भी वो वाटर नहीं होता, वो बहुत सारे मलबा होता है, द्रव जो द्रव्यकृत पदार्थ हैं, मांस वाले पदार्थ हैं, वो उबल करके लावा की तरह पिघल जाते हैं। असल में पानी नहीं होता, पानी कभी भी नहीं जल सकता, उसमें आग नहीं लग सकती। हाँ मैं लगा सकती हूँ आग, वो ऐसे <laughs> आप भी लगा सकते हो। जब दरिया है, नदी तालाब जो भी है, उसके ऊपर आप पानी डाल, सॉरी पेट्रोल डाल दो, उसके ऊपर आग लगा दो, पानी के ऊपर आग लग सकता है, लेकिन पानी कभी भी किसी कीमत में नहीं जल सकती। वो उबल करके वाष्पित होके वायु में चली जाएगी, लेकिन उसमें आग नहीं लगेगा। इतनी छोटी सी बात अल्लाह को पता नहीं है, और ये सातवें आसमान में खुदा बन के बैठे हुए हैं और बोल रहे क़यामत तब आएगी जब जब आ, पानी में आग लगने वाली है। ठीक है दोस्तों, ये तो होगी। अब आगे देखते हैं कि अम, क्या जिस वक्त अमाल के दफ्तर खोले जाएंगे और जिस वक्त आसमान का छिलका उतार दिया जाएगा। <laughs> आसमान का छिलका उतार दिया जाएगा। लगता है अल्लाह ताला ने आ, आसमान को आ, कोई आलू टमाटर, कोई लौकी, कोई आ, कुछ चीज़ समझ के रखा हुआ है जो वो उनका छिलका उतार <laughs> उतार देंगे। देखते हैं दोस्तों कि आसमान असल में क्या होता है, जब देखेंगे तो हमको समझ में आएगा, हम लोग को पता चल जाएगा। जाते हैं यहाँ पर गूगल में, लिखते हैं आसमान, आकाश, आसमान क्या है, आसमान किसे कहते हैं, आसमान किसे कहते हैं।
ये है कि किसी भी खगोलीय पिंड जैसे धरती को बाह्य अंतरिक्ष का वह भाग जो उस पिंड के सतह से दिखाई देता है वही आकाश है। इनके अनेक कारणों से इसे परिभाषित करना कठिन है। दिन में, दिन के प्रकाश में पृथ्वी का आकाश गहरे नीले रंग का सतह जैसा प्रतीत होता है, जो हवा के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकिरण के परिणाम स्वरूप घटित होता है, जबकि रात्रि में हम धरती का आकाश taro से भरा हुआ काले रंग का सतह जैसा माना पड़ता है। अब ये देखिए ऊंचाई में वायुयान द्वारा आकाश का दृश्य। अब ये जो नीला नीला दिखाई दे रहा है, जो हालांकि हम लोग का भ्रम है, है ना, ये आकाश है। <laughs> अब जो चीज़ है ही नहीं, अल्लाह उसके काल खाल उतारेंगे। <laughs> तो देख लो दोस्तों क्या है, अंतरिक्ष का वह भाग जो उस पिंड की सतह से दिखाई देता है वो आकाश है। यानी कि अंतरिक्ष का वो भाग, बाहरी भाग जो उस पिंड से, पृथ्वी से, चंद्रमा से, जहाँ से भी, मंगल से भी, कोई भी ग्रह हो, वहाँ से वो उसको देख सकते हैं, तो वो उसका आकाश है। वास्तविकता में आकाश नहीं है, लेकिन हम लोग मानते हैं कि वो आकाश है। अब जो चीज़ है ही नहीं, जिसका अस्तित्व ही नहीं है, अल्लाह उसके खाल उतारने वाले हैं। <laughs> तो ये बात है। तो ये तो हो गई दोस्तों। और रात की कसम जब ख़त्म होने को आए, ठीक है, इधर मेरे बा मेरे ख्याल से जो है ना वो सही चीज़ नहीं है इधर, फिर अल्लाह डराने लग जाते हैं सबको। तो ठीक है दोस्तों, आप लोग को इतनी जो बातें हैं वो समझ में आए होंगी कि अल्लाह जो है कितना साइंटिफिक बातें करते हैं और क्यों जो मुस्लिम बंदे हैं वो क्यों इस्लाम को छोड़ रहे हैं, क्या वजह है इस्लाम को छोड़ने की। तो इसी वजह से, क्योंकि उसमें कोई सेंस नहीं है। आसमान जो है उसके छिलका उतारा जाएगा, सूरज को लपेट दिया जाएगा, तारे गिर पड़ेंगे। तो नॉनसेंस, इस बात को कौन यकीन कर सकता है? वही जिसके ऊपर सिर के ऊपर जो है गोबर भरा हुआ है, वही इस चीज़ को जो है यकीन कर सकता है। उसके अलावा कोई भी ऐसा इंसान जो साइंस के नज़रिए को सही मानता है, फैक्ट पे यकीन करता है, वो इस्लाम के इन बातों को यकीन नहीं कर सकता जो चीज़ वाज़ेह ही नहीं है। तो ये चीज़ जो है वो साबित हो जाती है कि इस्लाम एक झूठा मज़हब है। उस।